मान के चलिए कि ये सर्किट शॉर्ट है, तो शॉर्ट सर्किट को कैसे चेक करेंगे, अभी मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ। देखिए ये मल्टीमीटर है, यहाँ बीप रेंज में लगाएंगे, इसके रेंज को यहाँ पे ये बीप की रेंज है, आपस में टच करेंगे तो ये बीप की साउंड आ रही है। अब जैसे कि देखिए यहाँ पे Capacitor लगा हुआ है, ये प्लस है, इधर पट्टी वाला साइड माइनस है। अब ये बीप की साउंड अगर आ जाती है ये दोनों पॉइंट पे, तो ये बोर्ड शॉर्ट होगा, यानी कि ये शॉर्ट सर्किट होगा। तो शॉर्ट सर्किट में क्या होगा कि ये फ्यूज कट जाएगा। ये यहाँ पे दोनों पॉइंट में हम चेक करेंगे। अब देखिए ये बीप साउंड आ रही है, इसका मतलब क्या है कि ये शॉर्ट सर्किट है। अब यहाँ पे ये Capacitor जो है वो ज़रूरी नहीं है कि यही शॉर्ट होगा, ठीक है। इसमें से कोई भी डायोड या जो भी इसके माइनस प्लस में कंपोनेंट लगा हुआ है, ये आईसी भी शॉर्ट हो सकती है। तो हम जब तक ये बीप की साउंड आती रहेगी तब तक हम इस सर्किट को शॉर्ट मानेंगे, और बीप यहाँ आना बंद हो जाती है तो इसका मतलब क्या होता है कि ये सर्किट हमारा शॉर्ट सर्किट जो था वो ठीक हो गया।